शुरू हुआ सीजन का पहला Task, Strategy बनाते नजर आए contestants. टीवी के reality show Bigg Boss season 16 की शुरुआत टीवी पर हो चुकी है और अब इसका लाइव फीड भी शुरू हो गया है। Bigg Boss के इस सीजन का पहला Task भी Bigg Boss के घर के भीतर खेला जा रहा है। Contestants इसमें हिस्सा ले रहे हैं और अपनी रणनीति तैयार करते हुए नजर आ रहे हैं। लाइव फीड से जारी हुई एक तस्वीर में आप देख सकते हैं कि Bigg Boss के घर में चल रहे Task के अंदर MC stand और अब्दू रोजिक की दो टीम बनाई गई है। तस्वीर में आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट और नीचे सभी कंटेस्टेंट्स की तस्वीर है। Task किस विषय पर है और Task में क्या कुछ होगा ये अभी पता नहीं चल पाया है, लेकिन जिस तरह से Task से जुड़े प्रॉप्स गार्डन एरिया में पड़े नजर आ रहे हैं, ये कहना गलत नहीं होगा कि Task बेहद ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। लैम्प, हार्ट शेप का ऑब्जेक्ट, इलेक्शन में इस्तेमाल किया जाने वाला भोंपू, सर्कस के भी कुछ आइटम नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ contestants Task से रिलेटेड रणनीति बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। निमृत, सुम्बुल और शालीन बैठकर बातें करते हुए दिखाई दिए, जहां वो ये Strategy बना रहे थे कि कौन किसके साथ बेड शेयर करेगा, राशन की मात्रा क्या होने वाली है। और जिस तरह से ये बात कर रहे थे उस तरह से अंदाजा लगाना कठिन नहीं है कि ये Task रिलेटेड विषय पर बात कर रहे थे। इतना ही नहीं, अंकित, प्रियंका, सृजिता और गोरी भी रणनीति बनाते हुए नजर आए। एक जगह पर सुम्बुल ने यह कहा कि वो अब्दू के साथ बेड शेयर करने के लिए तैयार हैं। सुम्बुल और टीना भी आपस में Task को लेकर रणनीति बनाते हुए नजर आए हैं। हालांकि लाइव फीड में ऑडियो को म्यूट किया गया था, ऐसे में ये पता नहीं चल पाया है कि Task किस विषय पर है। लेकिन जिस तरह से Task को लेकर कंटेस्टेंट्स के बीच उत्सुकता दिखाई दे रही है, गार्डन एरिया में प्रॉप्स पड़े हुए हैं और बोर्ड पर कंटेस्टेंट्स के नाम लिखे हुए हैं, घर के सदस्यों को दो टीमों में बांटा गया है, उस हिसाब से ये कहना गलत नहीं होगा कि ये Task बेहद ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और वैसे भी ये इस सीजन का पहला Task है जिसे लेकर दर्शकों के बीच भी उत्सुकता बढ़ गई है। टीवी और एंटरटेनमेंट से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरिए हम तक जरूर पहुंचाएं।